Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, actually गला ख़राब है तो हो सकता है कि वीडियो में आवाज़ क्लियर नहीं आएगा। खैर, आज की इस वीडियो में मैं आपको कार्बोरेटर के साथ आने वाली bike के petcock valve के reserve पोजीशन को लेकर बहुत सारे लोगों का एक कॉमन सा डाउट है, वो डाउट क्लियर करूंगा। अब फ्रेंड्स, बेसिकली ये होता है कि बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि उनके bike के जो fuel tank है वहाँ पे चाहे ज़्यादा petrol हो चाहे कम petrol हो, वो हमेशा अपने bike को जो petcock valve है इसे reserve पोजीशन पे ही रख के लगातार bike को चलाते रहते हैं। और अक्सर ये सुनने को मिलता है कि लगातार reserve में अपने bike को चलाने से जो कार्बोरेटर हो गया, जो इंजन हो गया, उसको नुकसान होता है। तो टेक्निकली ऐसा होता है कि नहीं होता और reserve पोजीशन पे टेक्निकली होता क्या है ये आपको आगे इस वीडियो में जानने को मिलेगा। वैसे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो यूट्यूब स्टूडियो का डेटा है उसके अकॉर्डिंग अभी भी चैनल में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि लगातार रेगुलर वीडियोस को तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो प्लीज़ आप सबसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि टेक्निकली fuel tank से लेकर कार्बोरेटर के बीच में जब petcock valve reserve के पोजीशन पे होता है तो होता क्या है।
फ्रेंड्स, पहले मैं आपको इस petcock valve के तीन अलग अलग पोजीशन के बारे में बता देता हूं। देखिए, जब हम लोग इसे बीच में कर देंगे यानी कि ये वाल्व जो है वो OFF हो गया है। जब हम लोग इसे नीचे कर देते हैं यानी कि जो वाल्व है वो ON हो गया है। और जैसे हम इसे पूरी तरह से ऊपर उठा देंगे यानी कि जो वाल्व है वो reserve में आ गया है। कुछ petcock valve में ON का पोजीशन ऊपर और reserve का पोजीशन नीचे होता है। मैं आपको बताऊं कि जो petcock valve है इसके जस्ट ऊपर में इस तरह का एक जो पाइप है वो इससे कनेक्टेड होता है और ये जो पाइप है वो fuel tank के अंदर में होता है। और इस वाल्व से होके जो भी petrol बाहर जा रहा है कार्बोरेटर में वो इस पाइप से होके ही गुजरता है। जो पाइप है वहीं से petrol आता है। अब देखिए होता क्या है कि reserve का पोजीशन में कि देखिए जब हमारा petrol जो हमारा fuel tank का जो ये लेवल है इससे नीचे अवेलेबल होता है, उस टाइम पे जब हम लोग अपने bike का जो petcock valve है इसे reserve में कर देते हैं तो उसके बाद यहाँ पे जस्ट नीचे में एक छेद होता है, एक होल होता है और वो होल जो है वो ओपन हो जाता है। इस वजह से जो fuel tank के नीचे में जितना भी petrol अवेलेबल है वो सब कुछ यहाँ से निकलने लगता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि आपने पहले भी देख लिया कि देखिए ON पोजीशन में तो petrol नहीं निकल रहा, अब मैं इसे reserve में करता हूँ, आप देखोगे कि petrol निकलेगा। अब मैं इस petcock valve को जो reserve पोजीशन है वहां पे ले आता हूं। देखिए ले आते ही आप देख सकते हो यहां से कि petrol निकलना शुरू हो गया है। आप देख रहे हो तेजी से यहाँ petrol निकल रहा है। मैं आपको यहाँ पे ये भी बताना चाहूँगा कि जब reserve पोजीशन में ये petcock valve होता है उस टाइम ये भी होता है कि petrol चाहे भले आपका ये पाइप से ऊपर हो पाइप से नीचे हो, चूंकि यहाँ पे जो होल है वो ओपन हो जाता है, इस वजह से आप देख सकते हो कितना तेजी से यहाँ से petrol निकल रहा है।
अब फ्रेंड्स, ये तो आप सबको पता है कि हर एक bike में जो fuel tank के अंदर में जो petrol की कैपेसिटी है वो अलग-अलग होती है। कुछ गाड़ियों का जो fuel tank है वो 8 लीटर का होता है, कुछ का 10 लीटर, कुछ का 12 लीटर, कुछ का 14 लीटर का होता है। इसी तरह से हर एक bike का जो reserve का कैपेसिटी है वो भी अलग-अलग होता है। कुछ में 1.5 लीटर का reserve होता है, कुछ में 2 लीटर, कुछ में 3 लीटर, कुछ में 4 लीटर का reserve होता है।
अब देखिए सिंपली बहुत आसान लफ्जों में समझाना हो तो होता यह है कि जब petcock valve reserve के पोजीशन पे होता है उस टाइम पे petrol tank के अंदर में चाहे 10 लीटर petrol हो, चाहे 1 लीटर petrol हो, चाहे 100 ग्राम 50 ग्राम थोड़ा सा भी petrol बचा हो, जब petcock valve reserve के पोजीशन में होता है उस टाइम पे क्या होता है कि जो fuel tank के अंदर petrol है वहां से लगातार petrol का सप्लाई कार्बोरेटर में होते रहता है और तब तक होते रहता है जब तक कि petrol tank पूरी तरह से खाली नहीं हो जाए। जस्ट reserve के पोजीशन पे यही होता है। तो जो ये सुनने को मिलता है कि reserve की वजह से कार्बोरेटर या फिर इंजन खराब हो जाएगा, ये बिल्कुल पूरी तरह से बकवास है। टेक्निकली ये बिल्कुल सच नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप बेफिक्र होकर reserve में लगातार अपने bike को चला सकते हो। जस्ट होता यह है कि जो reserve का पोजीशन होता है ये भी एक सेफ्टी पोजीशन ही होता है। और कभी-कभी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि ये ध्यान नहीं देते हैं कि कितना petrol बचा है petrol tank के अंदर में। तो अगर reserve में लगातार चलाते हो तो कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि रोड रास्ते में कहीं पे भी petrol पूरा सूख जाए, fuel tank के अंदर में petrol पूरा खत्म हो जाए, वो हो सकता है, लेकिन इंजन कार्बोरेटर को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होता है। ये बात आप अच्छी तरह समझ ले। अब देखिए कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बतानी है, वो भी मैं आपको शेयर कर देता हूँ।
अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट है और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM catalogue भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो Boodmo डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप Boodmo डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें।
फ्रेंड्स, petcock valve के ऊपर में इससे पहले भी मैंने दो वीडियो अपलोड किया है। एक वीडियो मैंने आपको petcock valve के ON, OFF और reserve पोजीशन पे टेक्निकली जो fuel tank है वहां से लेकर कार्बोरेटर के बीच में क्या चेंजेस आता है वो समझाया है। और दूसरे वीडियो में ये जो OFF का पोजीशन होता है, इस OFF पोजीशन में क्या होता है, इसे कब करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए, ये समझाया है।
दोनों ही वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.